Hello friends, welcome to my channel. आज जो हम टॉपिक कवर करने वाले हैं वो है what to do with R E, application process, making of the application through the ASBA process, ASBA bank कौन से है, application form process, how to sell और बाय राइट इशू, बेनिफिट्स और company future and company financial. तो ये टॉपिक्स इसलिए कवर कर रहे हैं, कुछ टॉपिक्स पहले के वीडियो में भी कवर किए हैं, लेकिन बहुत लोगों को शायद उसमें भी बहुत सारे डाउट्स रहेंगे, इसलिए वो भी मैं फिर से कवर करने वाला हूँ और साथ में कुछ और भी नए पॉइंट्स जिसमें हम कवर करने वाले हैं, जिसमें आपको और भी डिटेल में और अच्छे तरीके से समझ में आएगा। ठीक है, तो सबसे पहले what to do with R E, तो ये पहला पॉइंट देख लेते हैं। ठीक है, तो आर ई हमको मिला है तो क्या करना चाहिए। तो आर ई मिला है यानी राइट राइट एंटाइटलमेंट है अपने पास, तो आर ई मिला है मतलब आपको अप्लाई कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, अवॉइड कर सकते हैं। ठीक है, अप्लाई यानी आपको अगर राइट इशू चाहिए, शेयर चाहिए, सस्ते भाव में चाहिए, सिक्सटी थ्री के भाव पे जो आर ई मिल रहे हैं, ठीक है, राइट इशू मिल रहा है जो आर ई शेयर के अगेंस्ट में ही मिलते हैं। अगर आपके पास जितने आर ई आए हैं उतने के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, अगर किसी के पास सौ आए हैं तो सौ के लिए अप्लाई कर सकता है, किसी के पास पाँच सौ आए तो पाँच सौ राइट इशू के लिए अप्लाई कर सकता है, यानी सिक्सटी थ्री के भाव में उनको वो शेयर्स मिल जाएंगे। ठीक है, और यहाँ पर या फिर आप अप्लाई करो या सेल करो, सेल यानी बेच भी सकते हो कि आपको नहीं अप्लाई करना है तो आप किसी और को बेच सकते हो। तो मार्केट में ही बेचना पड़ता है, ट्रेडिंग के जि, जिस तरीके से हम बाइंग एंड सेलिंग करते हैं उसी तरीके से आर ई का भी सेलिंग होता है, वो भी हम आगे आपको डिटेल में बता देंगे। ठीक है, या फिर अवॉइड कर सकते हो कि आपको कुछ भी नहीं करना है, जस्ट अवॉइड करके बैठ जाओ। तो फ़ायदा किस में ये भी हम आगे बात करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले एप्लीकेशन प्रोसेस दो तरीके से होती है, एक एसबा से और एक एप्लीकेशन फॉर्म से। ठीक है, तो एप्लीकेशन फॉर्म ये आपको मेल में आया होगा, जिस दिन आपको मेल आया होगा कि आपको कितने राइट इशू के शेयर्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हो या आर ई कितना मिल रहा है, तो उसके लिए अगर आपको मेल आया तो उसके अंदर एप्लीकेशन फॉर्म भी है, उससे भी जा सकते हो, या फिर ऑनलाइन है। सबसे इजी फॉर्म होता है कि आपको ऑनलाइन में जस्ट आपकी डिटेल डाल के उससे करना है। तो एसबा के थ्रू होता है। तो एसबा क्या होता है ये भी मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, लेकिन अभी भी और भी डिटेल में फिर से बताऊंगा, ठीक है। तो एप्लीकेशन थ्रू एसबा ये पहला प्रोसेस होता है, ऑनलाइन प्रोसेस। तो ये इजी भी होता है। आपके बहुत सारे बैंक्स होंगे जिसके अंदर आपका एसबा अकाउंट यानी एसबा होता है, ये फीचर्स होता है जिसमें ये होता है एसबा अकाउंट, ठीक है। तो उसके अंदर आपका जो जिस जिस किसी भी एप्लीकेशन के लिए या राइट इशू हो या आईपीओ हो या फर्दर आईपीओ हो, फर्दर इशू हो, किसी भी चीज़ के लिए आप अगर एप्लीकेशन दे रहे हो जो मार्केट से रिलेटेड है, इन्वेस्टमेंट के रिलेटेड है, तो उसमें आप इस इसके थ्रू अप्लाई कर सकते हो, जिससे आपका पैसा बैंक अकाउंट में ही ब्लॉक हो जाएगा। ये ब्लॉक होता है आपके बैंक अकाउंट में, वो विड्रॉ नहीं होता है। जितना भी पैसा, देखो यहाँ पर ब्लॉक एप्लीकेशन मनी बताया है, तो जिस किसी चीज़ के लिए आप इन्वेस्टमेंट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, वहाँ पर आपका वो बैंक से, नेट बैंकिंग से हो या ऐप से हो, वो पैसा ब्लॉक हो जाएगा आपके बैंक के अंदर, और वो पैसा ब्लॉक उस चीज़ के लिए हो जाएगा जिसके लिए आप अप्लाई कर रहे हो, ठीक है। तो जिस दिन आपको वो शेयर्स मिल रहे हैं, आईपीओ के शेयर्स हो या राइट इशू के शेयर्स हो, उस दिन वो पैसे कट जाएंगे। नहीं कटे तो वो आपको अनब्लॉक होके वो दिखना चालू होगा और आपका आप उसका यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो फ़िलहाल राइट इशू के मैटर में आपको आपके पैसे आगे फ्यूचर में कट ही सकते हैं पूरे के पूरे जो भी आपकी अमाउंट है, ठीक है, जिसकी जितना के लिए आप अप्लाई कर रहे हो। तो ये होता है। और यहाँ पर एसबा कौन से कौन से बैंक है, इसके मैंने थोड़ा बहुत आपके लिए बीएसई के लिस्ट से ये वीडियो निकाला हुआ है। तो यहाँ पर एसबा बैंक है बीएसई के, इस पर आप चाहिए तो आप देख सकते हो। यहाँ पर बहुत सारे डिटेल बताए हैं। तो बीएसई के साइट पे एसबा बैंक्स करके आप डालोगे या गूगल पे भी डालोगे तो बहुत सारे बैंक आएंगे, जिसमें इलाहाबाद बैंक है, आंध्रा बैंक है, एक्सिस बैंक है, बैंक ऑफ महाराष्ट्र, ऐसे बहुत सारे बैंक है, ठीक है। और एसबा क्या होता है क्या नहीं, इसके बारे में भी थोड़ा बहुत यहाँ पर डिटेल दिया हुआ है, तो आप कंप्लीट ये देख सकते हो। गूगल पे भी एसबा बैंक बहुत सारे आपको डिटेल अवेलेबल होगी कि एसबा की कौन सी लिस्ट है जिसमें आपकी बैंक आती है। तो मेजॉरिटी बैंक अभी कवर हो चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ये सेबी के रूल के हिसाब से कंपलसरी होने की वजह से ये चीज़ अभी सभी बैंक अलाउ कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पर एप्लीकेशन करने के लिए ये देखो कौन से कौन से बैंक से यहाँ पर ये नाम है, तो ये आप गो थ्रू कर सकते हो, देख सकते हो।
ऑनलाइन पे देख सकते हो। यहाँ पर भी बहुत सारे बैंक के नाम है, एच डी एफ सी है, फेडरल बैंक है, केनरा बैंक है, बहुत सारे बैंक है, सिटी बैंक है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर आप गूगल में भी देख सकते हो या फिर आपके नेट बैंकिंग में भी ये फीचर्स है क्या देख सकते हो। अगर ये सारे बैंक के बैंक के पास ये फीचर्स अवेलेबल है, मतलब आप इजीली इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो मेजॉरिटी बैंक्स अभी ये फीचर देने लगी है। तो ये, ये इतनी सारी लिस्ट है, इसमें से कोई ना कोई बैंक तो आपका ज़रूर होगा। तो एसबा बैंक्स बहुत है और जिसके थ्रू आप इजीली अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर नेक्स्ट हम देखेंगे कि एप्लीकेशन फॉर्म प्रोसेस। तो एप्लीकेशन ये फॉर्म है ऑनलाइन में, ठीक है। तो इससे भी आप ये कर सकते हो, इसका भी मैं दिखा देता हूँ। तो ये ऑनलाइन में यानी मेल पे आया हुआ फॉर्म है, इसको भी आप भर के पूरे अच्छे से पढ़ के फिर वो जो भी जहाँ पर भी इन्होंने बताया है वहाँ पर आपको ये सेंड करना होगा, फिर उसी के थ्रू आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा आपको पहले तो पढ़ना पड़ेगा, फिर उसको फिल करना पड़ेगा। मतलब इतना ये ये पुराने ज़माने के जैसा है कि वो टाइम पे आप लेटर भेजा करते थे या कोई फॉर्म भर के भेजा करते थे। आजकल डिजिटल ऑनलाइन का ज़माना है। ये सारे फिलअप करके आपको आपका डीमैट अकाउंट क्या है, आपको कितनी क्वान्टिटीज़ चाहिए क्या है, सारी चीज़ें यहाँ पर प्रॉपरली फिल करके साइन करके आपको ये भेजना है जहाँ पर भी इन्होंने एड्रेस दिया है उस पर, ठीक है। तो ये लेंदी प्रोसेस है, लंबा प्रोसेस है, और अगर आपको ये भी सूटेबल लग रहा है तो आप इसके थ्रू भी जा सकते हो या एसबा के थ्रू जा सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर ये और अभी हाउ टू सेल और बाय करना है राइट इशू को। तो राइट इशू का आज का प्राइस देखो ये है, मतलब लगभग देखो 39 या 40 परसेंट समझ लो कि आज के दिन ही इसका भाव गिर गया, क्योंकि मेजॉरिटी लोग ने सेल ऑर्डर डाल के रखे थे, तो सभी को सेल ही करना था इसको। सभी डर गए हैं कि राइट इशू बेच के निकलो जो भी है, मतलब बाई करने के लिए कोई था ही नहीं, इस वजह से ये सर्किट लगा और ये बहुत बड़ा सर्किट लगा, लगभग 40 परसेंट का। लगभग इसका फेस वैल्यू ही दस दस रुपये का होता है और सोच लो कि इसका भाव कितने पे आ गया है। मतलब ये इसका हाई भी था तो बारह तीस का था, ठीक है, और मतलब बारह तीस का आज हाई था और ये लो इसका दस का था, ठीक है, बावन वीक रेंज के अंदर मतलब दस लो होता है, मतलब ये फेस वैल्यू होता है, लेकिन बारह तीस इसने आज ही के दिन मारा था, ठीक है। और यहाँ पर ग्यारह पचासी के पे अटक के बैठा ही है, तो ये बहुत ख़राब परफॉर्म हुआ, क्योंकि थोड़ा बहुत लास्ट टाइम जो इसका आर ई ओपन हुआ था, अच्छा खासा ओपन हुआ था, ठीक है, जिसके वजह से लोगों ने इंटरेस्ट लिया था, लेकिन ये शेयर गिरने की वजह से लोग नेगेटिव हो चुके हैं। बहुत लोगों को डर लगने लगा है ये शेयर्स में, इसीलिए जितना भी प्रॉफिट मिल रहा है वो लेके निकलने की कोशिश कर रहे हैं। इस वजह से ज़्यादा से ज़्यादा सेल ऑर्डर लगे हुए थे। तो सेलिंग के लिए हर कोई लगेगा तो कोई ना कोई तो बाई करेगा, तभी ये ट्रांजैक्शन कंप्लीट होगा या ट्रेडिंग कंप्लीट होगी, नहीं तो ओनली सेलिंग के ऑर्डर रहेंगे तो इतने बड़े सर्किट लग सकते हैं, ठीक है। तो फ़िलहाल ये कल कैसा ओपन होता है ये भी देखना है। तो हम इजीली इसको बाय और सेल कर सकते हैं, ठीक है। इसके बेनिफिट्स क्या है, ठीक है, तो benefits of apply, benefits of sale, benefit of buy, सारी चीज़ें हम देखेंगे। तो सबसे पहले अप्लाई करने का बेनिफिट क्या है कि हम अप्लाई अगर करते हैं ये शेयर को, ठीक है, तो या आरई को या फिर राइट इशू को, तो अप्लाई करने का बेनिफिट आपको ये है कि आपको 63 के भाव पे शेयर्स मिलने वाले हैं। 63 का भाव यानी दस रुपये का प्रीमियम, फिफ्टी, दस रुपये का फेस वैल्यू और फिफ्टी थ्री रुपीज़ का प्रीमियम, यानी टोटल आपको 63 ही पे करना है। आप अगर जिस दिन एसबा से अप्लाई करने की कोशिश करोगे तो वहाँ पर ओनली सिक्सटी थ्री रुपीज़ आएगा और आपको कितने शेयर्स चाहिए, ठीक है, तो कितने शेयर्स चाहिए वो वहाँ पर डाल देना है। तो जितने आपको आर ई आए हैं उतने शेयर डालोगे उतना अच्छा होता है, क्योंकि बाकी के शेयर नहीं तो आपके आर ई वैसे भी गायब हो जाएंगे, ठीक है। तो कितने के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि जितने आर ई आए उतने ही अप्लाई करना है, उतने कर सकते हैं या उससे कम भी कर सकते हो, आपकी मर्ज़ी होती है। और बाकी के नहीं किए वो तो आपके आर ई चले जाएंगे, वो बेनिफिट चला जाएगा, ठीक है। तो एक बेनिफिट ही होता है कि अगर आपको अभी मार्केट में इसका भाव आज भी गिरा था 78 79 के भाव पे आज ये शेयर था इसका, और वही शेयर आपको 63 के भाव पे मिल रहा है, इसका मतलब लगभग लगभग सत्रह अठारह रुपीज़ नीचे मिल रहा है, तो इस ये आपके लिए बेनिफिट ही होता है, ठीक है। तो वो बेनिफिट लेने के लिए आप इसको में अप्लाई करके चल सकते हो फ़िलहाल, क्योंकि इतना प्राइस और डाउन आ सकता है नहीं आ सकता ये कोई बोल नहीं सकता, ठीक है, क्योंकि ये Share Market है, शायद नीचे भी आए या शायद यहाँ से ऊपर चला जाए, क्योंकि और एक महीने का टाइम है इसका प्राइस आने में। तो तब तक अगर किसी को 63 के भाव पे मिल जाता है और किसी ने अप्लाई किया तो उसके लिए वो बेनिफिट हो जाएगा, या किसी ने उसको सौ डेढ़ सौ के भाव पे लेके रखा था और उसको अभी एवरेज करना है, तो एवरेज करने के लिए बहुत सारा पैसा एकदम, या फिर वो प्राइस आना चाहिए जिस पर आप बाय करो, या डिस्काउंट प्राइस आपको मिलना चाहिए जिस पर आप बाय करने के बाद उसका एवरेज प्राइस बन जाएगा। तो समझ लो सौ डेढ़ सौ के भाव पे लिया हुआ है, अगर 63 के भाव पे लेते हो और ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटीज़ लेते हो तो आपका एवरेज प्राइस बहुत कम आ जाएगा या आधा हो जाएगा या और भी कम हो जाएगा, जिससे आपको आगे फ्यूचर में बेनिफिट हो सकता है, ठीक है। और सेल का फ़ायदा क्या है, बेनिफिट ऑफ सेल्स क्या है, तो सेल करने का एक बेनिफिट है कि आपको जो भी प्रॉफिट दिख रहा है या फिर जो भी आपके आरई शेयर आए हैं उसको आप बेचकर शांति से बैठ जाओ, आपको कोई टेंशन लेना नहीं है, ना अप्लाई करना है ना कुछ करना है। यहाँ पर आरई दिख रहे थे आपके डीमैट अकाउंट में और आपने उसको सेल कर दिया। सेल करने के बाद आपको जो भी अमाउंट था सेल करके आने वाला वो अमाउंट आपके प्रॉफिट में ऐड हो जाएगा, वो आपका प्रॉफिट होगा। और सामने वाला जिसने ख़रीदा है, जिसने ये बाय किया है, ठीक है, उसको वो आगे जाके अप्लाई करना होगा, ठीक है। अप्लाई करेगा तो फ़ायदा है, नहीं अप्लाई करेगा तो उसके जो भी ख़रीदा हुआ वो लॉस हो गया। जितने के भी, अगर वो हज़ार रुपये के शेयर्स ख़रीदे उसने आरई के, तो हज़ार रुपये का उसका लॉस हो गया, क्योंकि वो कुछ दिन बाद आरई गायब हो जाता है डीमैट अकाउंट से, ठीक है। इसीलिए वो खाली एप्लीकेशन करने के लिए ही वो आपके डीमैट अकाउंट में दिखते हैं, नहीं तो उसके बाद वो गायब हो जाते हैं। लेकिन सेल करने वाले का क्या बेनिफिट है कि सेल करने के बाद उसने आरई किसी को बेच दिया, वो राइट्स बेच दिया, वो सामने वाले का राइट्स है, मतलब इसको तो बेनिफिट मिल गया, इसने पैसा दिया, बायर ने सेलर को पैसा दिया, तो कंपनी ने कुछ ये कंपनी का इसमें कोई फॉल्ट नहीं होता है। यहाँ पर बायर के पैसे सेलर के पास आ गए, तो बायर का राइट्स होता है कि उसको उसको आगे अप्लाई करना है या नहीं, तो वो अप्लाई करेगा तो उसको जो भाव है, चलो आज आज का जो भाव था वो ग्यारह रुपये का भाव पे ओपन हुआ था, ग्यारह एटी फाइव का, इलेवन पॉइंट एटी फाइव, तो इलेवन पॉइंट एटी फाइव पे अगर वो बाई करता है तो उसको प्लस सिक्सटी थ्री भी देना है, तो इलेवन और मतलब लगभग उसको सिक्सटी सेवेंटी फाइव तक पड़ता है वो शेयर। तो समझ लो कि सेवेंटी फाइव पे उसको परवड़ेगा या नहीं, तो दो तीन रुपए के लिए वो आपसे क्यों बाई करेगा। तो बायर तभी बाय करेगा जब उसको परवड़ेगा, ठीक है, क्योंकि मार्केट में ही इसका प्राइस इतना गिर चुका है, शेयर का प्राइस, इस वजह से बायर्स यहाँ पर आपको नहीं मिल रहे, ठीक है। बायर्स अगर आपके पास हो तो आप वो शेयर को कितने अच्छे भाव पे भी बेच सकते हो, उसका जो आरई भी अच्छा आएगा, क्योंकि मार्केट में ये जब इसका राइट इशू की अनाउंसमेंट आई थी तभी उसका 118 का भाव था। अगर वो 118 के भाव पे ही रहता या 118 से ऊपर होता, 120-25 पे रहता अगर ये शेयर, तो फ़िलहाल यहाँ पर आपको बायर्स बहुत नज़र आते, क्योंकि उनको भी यहाँ पर डिस्काउंट नज़र आता। फ़िलहाल ये शेयर्स गिरने की वजह से कोई इसमें इंटरेस्ट नहीं ले रहा बाई करने के लिए, और सेलर बहुत हो चुके हैं क्योंकि हर किसी को वो बेनिफिट लेना है, ठीक है। तो बाय करने का एक ही बेनिफिट है कि आपको और भी सस्ते मिलेंगे, लेकिन आरई उनको ख़रीदने पड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि उनके पास अगर आरई नहीं होगे तो ही, और बायर्स ओनली आरई खरीदने वाले ही होते हैं। हम आरई खरीद सकते हैं अगर हमारे पास ऑलरेडी डीमैट अकाउंट में शेयर्स है या आरई है तो हम एडिशनल भी खरीद के रख सकते हैं, लेकिन हमको वो ख़रीदने के बाद अप्लाई भी करना है, ठीक है। अप्लाई नहीं करोगे तो आपका तो आरई खरीदने के लिए पैसा जो डाला है आपने वो वेस्ट हो जाएगा, क्योंकि वो एक ना एक दिन आरई गायब हो जाएगा आपके डीमैट अकाउंट से, क्योंकि उसको शेयर में कन्वर्ट होना होता है, ठीक है। तो शेयर्स में कन्वर्ट होने के लिए आपको अप्लाई करना पड़ेगा। नहीं अप्लाई किया है तो आपने सेल किया होना चाहिए, तो सेल नहीं किया या सामने वाले ने किसी ने तो ख़रीदा होगा, उसको अप्लाई करना चाहिए। मतलब ये प्रोसेस कहीं ना कहीं जाके कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है। तो जिसकी नहीं कंप्लीट होती है वो लॉस में जाता है। तो कम से कम जिसके पास सेल के लिए आरई अवेलेबल है या डीमैट अकाउंट में है वो सेल करे, अप्लाई करे या कुछ ना कुछ करे। और जिनके पास नहीं हो कम से कम बाय कर भी सकते, या नहीं करना है तो उनके लिए कोई ज़बरदस्ती नहीं होती है कि बाय करना ही चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी उनके पास शेयर ये नहीं है तो उनको इससे दूर भी रहे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो हर एक चीज़ हर लोगों को, हर किसी को अपना बेनिफिट देखना चाहिए। तो बायर हमेशा बेनिफिट देखेगा। अगर मैं इसको ग्यारह बारह रुपये पे ख़रीदता हूँ और ये और भी इसका प्राइस गिर जाता है तो फिर हमको क्या करना चाहिए, ठीक है। तो फ़िलहाल यहाँ पर कंपनी का फ्यूचर भी देख लेते हैं कि कंपनी का फ्यूचर किस तरीके का है। तो यहाँ पर देखो कंपनी अच्छी है फ़िलहाल। यहाँ पर आप देख सकते हो कि टाइल्स वगैरह में है। इसका मैंने ये यहाँ पर वीडियो निकाला हुआ है कि एक बहुत अच्छा खासा इसका बैकअप है। देखो हर टाइप के ये टाइल्स बनाता है और बहुत ज़बरदस्त इसके काम है, बिजनेस है फ़िलहाल, ठीक है। और ये टाइल्स हो गए, फिर मार्बल्स देख लो तो किस तरीके के मार्बल्स है, तो इस टाइप के मार्बल्स वगैरह भी बनाता है, कंपोजिट मार्बल्स है, क्वार्ट्स है। तो बहुत ज़बरदस्त इनका काम है एक्चुअल में, ठीक है। और यहाँ पर बाथवेयर भी है बाथरूम के लिए, तो किस टाइप के देखो बाथवेयर्स भी है, बहुत अच्छे से है, ठीक है। तो प्रोडक्ट्स अच्छे हैं इनके, सर्विसेज अच्छी है, सारी चीज़ें अच्छी है। सिर्फ शेयर को वोलाटाइल किया जा रहा है, उसको गिराया जा रहा है, या बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं वो बेच के निकल जाते हैं, या उनको शेयर्स को गिराना होता है, या ज़्यादा क्वांटिटीज़ में ख़रीदने के लिए वो पहले गिरा देते हैं। तो इस टाइप का देखो कंपनी का तो यहाँ पर फ्यूचर के हिसाब से देखा तो इनका प्रोडक्ट जा, जाता ही है और जाने जैसा है और बहुत अच्छी क्वालिटी का ये बनाता है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो एंटीबैक्टीरियल फ्लोर बनाता है ये, और ये मैन्युफैक्चरिंग ये इंडिया के अंदर बहुत बड़ी कंपनी है, ठीक है, टाइल्स बनाने में। और ये इस टाइप के देखो हर एक टाइप के इनके पास प्रोडक्ट्स हैं, इनके प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे हैं। और फिलहाल इनके कस्टमर्स भी नीचे देख लो कौन कौन है, क्लाइंट्स देख लो इनके। गोदरेज है, एनसीसी है, लोढ़ा है, बंधन बैंक है, एक्सिस बैंक है, अदानी है, जियो है, कैफ़े कॉफ़ी डे है, पिज़्ज़ा हट है, एयरटेल है, रिलायंस है। तो इतनी बड़ी बड़ी कंपनियां इनके अगर क्लाइंट्स है तो ये कंपनी कैसे आपको लॉस करा सकती, क्योंकि इनको जो बिज़नेस है, एनएससी भी खुद इसका क्लाइंट है, ठीक है, एनएससी भी क्लाइंट है और बड़ी बड़ी कंपनियां क्लाइंट है। तो एक्चुअल में ये सारी चीज़ें हो सकती है क्योंकि इन सबको इन्होंने बिज़नेस दिया है, इनका काम किया है, ठीक है। और एलआईसी है, पीवीआर है, ठीक है, और रिलायंस जनरल इंश्योरेंस, बहुत सारे एलटी है, आईटीसी होटल है, ओएनजीसी, टाटा हाउसिंग, गोदरेज वोदरेज, सारी कंपनियां, बड़ी बड़ी कंपनियां इसके साथ लगी हुई है, ठीक है। तो इतना अच्छा इनका क्लाइंट हो गए और इतना अच्छा इनके पास बिजनेस होगा तो क्यों ये कंपनी आपको घाटा करेगी या फ्यूचर में क्यों नहीं रिटर्न देगी? तो रिटर्न देगी। फ़िलहाल इसको बहुत लोग जो बड़े इन्वेस्टर होते हैं वो गिराते भी है, बहुत लोग खेलते भी है, कोई ना कोई शेयर के साथ खेलते हैं। कंपनी का फ्यूचर में बहुत बड़े प्लान्स है, उनको और भी बड़ा प्लान्स डालना है और जो भी थोड़ा बहुत कर्जा रहेगा वो उतार के कंपनी को कम्प्लीटली और ग्रोथ करना है। लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट के लिए सोच रही है, लॉन्ग टर्म का सोच रही है कंपनी। इस वजह से कंपनी में थोड़ा बहुत तो फंडिंग का इशू होता है, इस वजह से कंपनी राइट इशू के थ्रू फंड लेना चाहती है और वो फंड अच्छे कामों में यूज़ होगा कंपनी में, ठीक है। तो इस वजह से कंपनी ने कंपनी आपसे पैसा लेती है, ठीक है। और ये पहले शेयर होल्डर्स को ही पूछेगी, राइट इशू मतलब सिर्फ शेयर होल्डर को पूछा जाता है। तो कंपनी का फ्यूचर तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से तो मुझे अच्छा ही नज़र आ रहा है और इसमें तो मैं खुद इन्वेस्टेड हूँ इसीलिए मैं बता सकता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर कंपनी का फ्यूचर देखने के बाद हम यहाँ पर इसके फाइनेंशियल देखेंगे। तो कंपनी के फाइनेंशियल देख लो किस तरीके के। तो इसके profit and लॉस का मैंने यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट सामने लाया है। तो यहाँ पर सबसे पहले देखो इसके सेल्स 2007 से जो बताया है सेल्स अभी तक बढ़ते ही नज़र आया है। कहाँ ये 100-150 करोड़ कंपनी का सेल हो रहा था, अभी यहाँ पर 1500 करोड़ के ऊपर का सेल कर रही है कंपनी एवरी ईयर, ठीक है। अभी भी यहाँ पर मार्च के सेल्स ऐड नहीं हुए, नहीं तो ये और भी ज़्यादा हो सकते हैं सेल्स। और एक्सपेंसेस भी कंट्रोल में है, ठीक है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी अच्छा खासा परसेंटेज है, ठीक है। और अदर इनकम भी थोड़ा बहुत कंपनी कर लेती है। और यहाँ पर इंटरेस्ट पेमेंट देखो थोड़ा बहुत स्टार्टिंग में कम था लेकिन बाद में ज़्यादा होते हुए फिर से कम होने लगा। 40 करोड़ तक कंपनी इंटरेस्ट पे करती थी तो थोड़ा बहुत लोन कम होता हुआ नज़र आ रहा है। फिर ये 35 अभी 26 करोड़ का लोन कंपनी पे कर रही है, ठीक है। तो इंटरेस्ट पे कर रही है।
ब्याज जो लोन के ऊपर होता है। तो कम से कम आ, अच्छा खासा ये लोन में भी रिकवरी हो रही है, ठीक है, और इंटरेस्ट पेमेंट कम होते जा रहा है, तो कर्जा चुका रही है कंपनी। और यहाँ पर नेट प्रॉफिट भी बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, कहाँ पर तेईस करोड़, सत्रह करोड़, बारह करोड़, पंद्रह करोड़ था, अभी अच्छा खासा 99 करोड़ तक का प्रॉफिट यहाँ पर कंपनी जनरेट कर रही है और कंटिन्यूसली यहाँ पर प्रॉफिट ही कर रही है, लॉस कहीं पर भी नज़र नहीं आ रहा है। तो कंपनी स्टेबल है, अच्छी खासी है, कंपनी को कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्यूचर के लिए। तो फ़िलहाल कंपनी का सारी चीज़ें अच्छी है, तो आपको डरने की क्या बात है अगर आप सही कंपनी में इन्वेस्टेड हो तो। तो जितनी क्वांटिटीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लेके रख सकते हो वो लेके रख सकते हो, आपको कोई फ्यूचर में प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो ये इम्पोर्टेंट होता है कि सही कंपनी के शेयर्स आपके पास लॉन्ग टर्म के लिए होनी चाहिए। फ़िलहाल ये शेयर्स 30-40 परसेंट गिरा होगा हर किसी के पास, या 50 परसेंट भी अगर किसी के पास गिरा है तो ये अपॉर्चुनिटी होती है। और अभी भी शेयर्स आपको मिल रहे हैं सस्ते भाव में राइट इशू अप्लाई करने के लिए। अगर आपको लगता है कि अप्लाई करना चाहिए तो आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि नहीं और गिरेगा तो थोड़ा-थोड़ा करके लेना है तो वैसे भी कर सकते हो। तो जो आपकी मर्ज़ी हो कर सकते हो, या अभी सेल करके राइट इशू सेल करके फिर बाद में उसको फिर से अगर शेयर नीचे आते तो ख़रीदना है, तो कोई भी स्ट्रैटेजी आप यूज़ कर सकते हो। राइट इशू ये बेनिफिट ही होता है शेयर होल्डर के लिए, तो फ़िलहाल इसको मैं बेनिफिट ही समझता हूँ। तो इसके लिए मैं अप्लाई तो नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं इसको सेल करके जो पैसे आएंगे और भी शेयर्स नीचे गिरेगा तो और ख़रीद लूँगा, या शेयर आगे बढ़ता है तो कोई बात नहीं, अच्छे से जब जब ये डाउन साइड दिखाई देगा उसकी क्वांटिटीज़ में बढ़ाते जाऊँगा, ठीक है। तो फ़िलहाल ये कंपनीज़ में मैं अपने शेयर होल्डिंग बढ़ाते जा रहा हूँ और जितना हो सके मैं उसके लिए, क्योंकि मैं स्विंग ट्रेडर हूँ और स्विंग ट्रेडिंग के वजह से वो आदत हो जाती है कि जब जब शेयर्स थोड़े डाउन आ जाते तो तब तब थोड़े थोड़े पैसे डाल के या उसमें शेयर्स ऐड करके उसको और भी लॉन्ग टर्म के लिए थोड़ा होल्डिंग करके फिर अच्छा खासा बड़ा प्रॉफिट लिया जाता है, ठीक है। तो इसी तरीके से मैं प्रॉफिट लेता हूँ और इसी तरीके से मैंने बहुत सारी कंपनीज़ में प्रॉफिट लिया हुआ है, बहुत सारे शेयर्स में प्रॉफिट लिया है, तो उसके वीडियोज़ भी डाले मैंने स्विंग ट्रेडिंग में। कितनी 90-98% तक भी किसी शेयर ने अगर लॉस दिया है तो उसको मैंने प्रॉफिट में कन्वर्ट करके दिखाया है, तो ऐसे भी वीडियोस डाले हुए हैं और फ्यूचर में भी वैसे वीडियो आएंगे। तो फ़िलहाल ये कंपनी तो जितनी भी गिरी इसके बारे में भी मैं आगे फ्यूचर में वीडियो डालूंगा जब इसमें से मैं प्रॉफिट करके दिखाऊंगा। फ़िलहाल तो ये राइट इशू है, तो राइट इशू में अच्छा खासा आप प्रॉफिट कर लो, जैसे जिस तरीके से आप कर सकते हो कर लो। अगर आपको उसको ख़रीद के अप्लाई करके करना है प्रॉफिट तो अप्लाई करके उसको थोड़ा एवरेज आ जाएगा। अगर आपका बाइंग प्राइस ज़रा ज़्यादा है तो आपका प्राइस एवरेज हो जाएगा, या फिर आप अप्लाई नहीं कर रहे हो सेल कर रहे हो तो कुछ ना कुछ अच्छा खासा अमाउंट आएगा, तो उससे भी आप थोड़ा थोड़ा करके शेयर्स बाई कर सकते हो, या फिर अप्लाई करके भी आपको फ़ायदा ही होगा, ठीक है। तो फ़िलहाल 63 के भाव पे इसका राइट इशू होने वाला है तो 63 का भाव ये आएगा नहीं आएगा ये मार्केट को ही पता होता है, क्योंकि मार्केट कहाँ से रिवर्स जाएगा या मार्केट डाउन आएगा ये बोल नहीं सकते। तो आ, मार्केट रिस्की होता है, हर किसी को ये पता होना चाहिए। तो इसमें कंपनी का या शेयर का कोई दोष नहीं होता है, क्योंकि ओवरऑल मार्केट अगर नेगेटिव हो तो शेयर्स भी डाउन होते हैं और बड़े बड़े इन्वेस्टर अच्छे अच्छे शेयर्स के साथ खेलते हैं जो जिसके साथ खेला जा सकता है, तो उन्हीं के हिसाब से मार्केट चलता है। तो बड़ा इन्वेस्टर अगर उसको सेलिंग करते गया कंटिन्यूस तो शेयर्स डाउन जाते हैं, अगर बड़े इन्वेस्टर उसको कंटिन्यूसली बाय करते गए तो शेयर्स बढ़ना चालू हो जाता है। तो बड़े इन्वेस्टर क्योंकि छोटे जो कंपनीज़ को या 400-500 करोड़ की कंपनी को ईजीली हिला सकते हैं, क्योंकि उनका मार्केट कैपिटल बड़े इन्वेस्टर के कैपिटल के हिसाब से ही होता है, क्योंकि वो, वो ईजीली 100 करोड़ 200 करोड़ भी डाल देंगे तो इजीली मार्केट अप जाएगा, या सेलिंग के ऑर्डर डाल देंगे तो मार्केट डाउन आ जाएगा, ठीक है, यानी शेयर्स डाउन आएगा। तो इसी तरीके से लोग मैनिपुलेट करते हैं और शेयर्स अप एंड डाउन होते हैं। इसी में रिटेलर फंसते हैं, छोटे-छोटे इन्वेस्टर फंसते हैं, फिर वो कंपनीज़ को गालियाँ देना चालू करते हैं कि कंपनी चोर है, कंपनी ख़राब है, कंपनी ये है। लेकिन कंपनी ख़राब है या अच्छी है ये कंपनी के profit and लॉस से देखो, क्योंकि ये डेटा सेबी के पास जाता है और सेबी चेक करता है कि डेटा प्रॉपर है कि नहीं। सारी चीज़ें चेक होती है, सारी चीज़ें, क्योंकि इन्वेस्टर के लिए ये सारी चीज़ें होती है, इन्वेस्टर कहीं ना कहीं फंसे ना करके, और कंपनी को सारी डिटेल सेबी को देना पड़ता है, जो सिक्योरिटीज़ एक्सचेंज बोर्ड है, जो आपके लिए और हमारे लिए होते हैं, सभी के लिए होते हैं, इन्वेस्टर के लिए। तो ये सारी चीज़ें डेटा सही होता है और यही चीज़ आपको कॉन्फिडेंस लाता है कि आपको ये कंपनी में रहना है या नहीं रहना है। तो फ़िलहाल ये कंपनी में मैं हूँ और इन्वेस्टेड हूँ, और जब जब मुझे डाउन साइड मिलता है उसमें मैं इन्वेस्ट करते जाता हूँ। तो फ़िलहाल मैं इसको सेलिंग के लिए डाल रहा हूँ, अगर सेल नहीं होता है तो अप्लाई भी कर सकता हूँ, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट में इसका भाव गिरते जा रहा है, ठीक है। तो फ़िलहाल उस तरीके से ले या ऐसे भी ले तो भी आपको कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होने वाला है, क्योंकि 63 के नीचे जाना मुश्किल लगता है, ठीक है। और उसके ऊपर ही शेयर्स घूमेगा या फिर से 80 जाएगा, 90 जाएगा या स्पीड में बढ़ना चालू होगा, कोई बोल नहीं सकते, ठीक है। तो ओवरऑल मार्केट जिस तरीके से चल रहा है उसको हम एज्यूम करके चल सकते हैं कि पॉजिटिव चीज़ें सोच के चल सकते हैं और नेगेटिव आता है तो उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, दोस्तों के साथ शेयर करो और सब्सक्राइब करने में बिल्कुल कंजूसी मत करो। अगर इन्फॉर्मेशन आपको यूज़फुल है, हेल्पफुल हो रही है तो बिल्कुल सब्सक्राइब करने में कंजूसी मत करो और लाइक्स में भी कंजूसी मत करो और ना कमेंट डालने में कंजूसी करो, ठीक है। तो thank you very much for watching my video, thank you, bye bye.